हेलो दोस्तों, आज की जो हमारी चर्चा है वो वन्य जीव अभ्यारण्य पर होगी, यानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज पर होगी। देखिए, छत्तीसगढ़ में वन्यजीव अभ्यारण्य की बात करें तो टोटल ग्यारह है, ग्यारह। और ग्यारह जो है इसमें सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि ये जो डेटा है ये फैक्चुअल है, मतलब इसको थोड़ा याद करना पड़ता है। तो हम लोग आज इस छोटे से वीडियो के माध्यम से पूरे के पूरे ग्यारह जो अभ्यारण्य है वो याद करेंगे और जीवन में मैं कोशिश करूंगा कि आप कभी भी इसको भूल ना पाए, ठीक है। तो देखिए, ये जो ग्यारह अभ्यारण्य है, क्या होता है जब हमको डेटा या फिर फैक्चुअल चीज़ें याद करनी होती है तो उसके बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, बट आज जो है तरीका हम यूज़ करेंगे, देखिए दो तरीके से यूज़ कर लेंगे। एक छोटे छोटे ट्रिक लगा लेंगे और दूसरा मैप के माध्यम से हम क्या करेंगे, सभी चीज़ों को याद करते चलेंगे, ठीक है। बहुत आसानी से आप याद कर लेंगे। देखिए, एक छोटी सी कहानी सुनिए आप, अभ्यारण्य की बात कर लेंगे बाद में, अभी एक कहानी सुनिए। गांव का सीन है, छत्तीसगढ़ का एक गांव है, कई लोग उस परिपाटी से होंगे या फिर कहीं ना कहीं से जुड़े होंगे या देखे होंगे। गांव में सुबह सुबह भोर में ही, ठीक है, एक माँ अपने बच्चे को गोबर पोतने के लिए जगा रही है। याद कीजिएगा, मैं फिर लिंक कर दूंगा इससे। एक गांव का सीन है, जो घर होते हैं गांव में वहां पर गोबर पोतते हैं, सुबह सुबह मस्त चौका वौका किया जाता है, तो गोबर पोतना है, ठीक है। एक माँ, माँ का नाम है सीता, बच्चे का नाम है बादल, उसको उठा रही है सुबह सुबह। तो उसको क्रम से आप देखिए, और क्योंकि छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़ी टोन में भी बोलेंगे, तो क्या बोलेंगे, तो देखिए सुबह हो गई है और वो बच्चा सो रहा है, आप वहां पर पहुंच जाइए, उस सीन को थोड़ा इमेजिन कीजिए, आप पहुंच जाइए और देखिए, तभी सीता, सुबह सुबह की बात है, तभी सीता अचानक से बोली, तभी सीता अचानक से बोली, गोबर पोते बर उठ, गोबर पोते बर उठ। आजकल हमारे यहाँ बहुत सारे गोबर वाली योजनाएं चल रही हैं, सब चीज़ गोबरेमय हो गया है, ठीक है। गोबर पेंट आ गया है, गोबर का खाद है, गोबर का कुछ है, गोधन न्याय योजना है, तो गोबर हमको छोड़ना नहीं है। तो क्या है, गांव की माँ क्या बोल रही है, सीता, तभी सीता अचानक से बोली, गोबर पोते बर उठ, भोर भई बादल, ठीक है, गोबर पोतने के लिए उठ भाई, और कौन, भोर हो गया है बादल। यही छोटी सी लाइन आप याद कर लें तो आपको कभी भी क्षेत्रफल को लेकर कंफ्यूजन नहीं होगा, चाहे वो क्षेत्रफल देकर पूछे या कौन बड़ा है कौन छोटा है करके पूछे, कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। याद करने के बाद हमारे पास बहुत समस्याएं होती हैं कि कंफ्यूजन बहुत होते हैं, जो पढ़ लिए होंगे वो समझते होंगे, कंफ्यूजन बहुत होता है, तो ये कभी नहीं पढ़ होगा। एक लाइन क्या है, तभी सीता अचानक से बोली, क्या बोली भाई, देखिए, तभी सीता अचानक से बोली को थोड़ा साइलेंट कर दीजिएगा, बोली गोबर पोते पर उठ, भोर भय बादल, भोर भय बादल। एक दो बार आप दोहराएंगे आपको याद हो जाएगा। उस कहानी को याद कीजिएगा जब गांव में एक माँ अपने बच्चों को उठाती है और बोलती है कि उठ बेटा भोर हो गई है, गोबर कब पोतबे, तो गोबर से पोतना है, ठीक है। वैसे भी होली आ रहा, गोबर तो पोतेंगे, ठीक। तो तभी सीता अचानक से बोली गोबर पोते बर उठ। तो चलो इसको देखो, डिकोड करते हैं, ठीक है। देखो तो से तभी से हो जाएगा सीता से हो गया तमोर पिंगला, तभी से हो गया तमोर पिंगला, ठीक है। उसके बाद सीता से क्या हो जाएगा, सीता नदी, लिंक हो गया। उसके बाद अचानक से हो गया अचानक मार, से से हो गया तभी सीता अचानक से, से से हो गया सेमर सोत। बोली साइलेंट रहेगा, याद रखिएगा, बोली को भी काउंट मत कर दीजिएगा, बोली साइलेंट रहेगा, ठीक है। गोबर पोते बर उठ, गोबर से हो जाएगा गोम, गोमर्दा। उसके बाद पोते से पामेड़, बर से बार नवा पारा, उठ से उदयंती और भो से भोरम देव, ठीक है। और कौन किसको उठा रहे हैं, भोर भय बादल, भ से भैरमगढ़ और लास्ट में ब से बादल खोल, ठीक। तो देखिए इस तरह से आप याद कर सकते हैं। अब देखो प्रश्न कैसे पूछते हैं। मान लीजिए पूछ लिया इसमें कि निम्न में से चार ऑप्शन दे दिया आपको, ठीक, चार ऑप्शन दे दिया और बोला कि निम्न में से कौन सा बड़ा है, आपको याद ही नहीं है, आप रैंडम कुछ पढ़ के नहीं गए, बस ये लाइन आपको याद है, तो आप इस क्रम को जमा लोगे तो भी बन जाएगा, ठीक। इसमें सबसे जो बड़ा है वो कौन सा हो जाएगा, क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, किसके अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, क्षेत्रफल, ठीक है। क्षेत्रफल के अनुसार ये क्रम है। सबसे छोटा कौन हो जाएगा, बादल खोल, और सबसे बड़ा तमोर पिंगला, ठीक। चलो देख लेते हैं, क्षेत्रफल भी देख लेते हैं भाई। तो देखो क्षेत्रफल दे के पूछे या फिर ऐसे बोले कि निम्न में से कौन सा बड़ा होगा, क्रम से जमाइए, ठीक है, और चार चार दे देगा कौन सा बड़ा है, घटते क्रम में जमाइए, तो सारे प्रश्न आपको बन जाएंगे। बस ये याद करना है, एक छोटे से ट्रिक से कई मल्टीपल क्वेश्चन आप बना सकते हैं और बिना डेटा याद किए, डेटा याद करने की छोटी से छोटी ट्रिक लगा लेने चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखिए, ये देखो क्षेत्रफल लिख भी दिया है, ठीक। तमोर पिंगला कितना होगा, 608, 607, 608 रहता है कई बुकों में। सीता नदी का पांच सौ उनसठ, अचानकमार पांच सौ बावन, ये टॉप थ्री, ठीक। सेमोसोत, गोमर्दा, पामेड़, बानाबारा, उदयंती से लेकर बादल खोल आ जाएगा 105, ये आपका क्षेत्रफल है। याद हो जाए क्षेत्रफल तो बहुत अच्छा है, ना हो पाए तो क्या क्या दिक्कत है आपको छोटी सी ट्रिक लगाने में, ठीक है। चलिए ये तो हो गया क्षेत्रफल के अनुसार। अब हम लोग बात करते हैं इसका ये, मतलब आपका डेट कब है, कब कब ये बने थे, क्योंकि डेट से भी प्रश्न पूछता है कि ये सारे के सारे जो हैं किस किस डेट में बने हैं, ठीक। तो देखो उसको भी देख लेते हैं। देखो डेट को देखें तो डेट देखने से सबसे पहले देखो आप ऐसे याद करो, ग्यारह है, ग्यारह में से सबसे बड़ा सबसे छोटा याद कर लो। सबसे बड़ा कौन सा आ जाएगा, तमोर पिंगला, सबसे छोटा कौन सा, बादल खोल। और सबसे नया और सबसे पुराना यानी सबसे बाद में कौन बना और सबसे पहले कौन बना, ये चार पहले आप याद कीजिए, तो ग्यारह में से चार पहले ही हट जाएंगे, ठीक है। चलिए याद करते हैं।
कैसे याद करेंगे? तो देखिए ये आपका चार की चार, ठीक, चार एक क्या करना, मैप बनाना, मैप, ठीक, मैप बना दे, देखो मैप बना देते हैं भाई, देखो मैप बना देते हैं। देखिए मान लीजिए छत्तीसगढ़, आप कोशिश करना हाथ से जितना मैप बने, हर एक आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लिए एक मैप बन जाए तो और अच्छा है। ये मैप आप बना देना, चार आपको भरने। तो देखो ये हमारा सरगुजा संभाग है, ये पूरा आप जानते होंगे सरगुजा संभाग। सरगुजा संभाग में ही आपको सबसे बड़ा और सबसे छोटा मिल जाएगा। सबसे बड़ा और सबसे छोटा कहाँ मिल जाएगा? सरगुजा संभाग में मिलेगा। ये सूरजपुर में मिल जाएगा आपका तमोर पिंगला, तमोर पिंगला। और इधर जसपुर में मिल जाएगा आपका बादल खोल, बादल खोल 105 608, ठीक। तो तमोर पिंगला और आपका बादल खोल, सबसे बड़ा सबसे छोटा कहां पर है? सरगुजा संभाग में है। ऐसे मैप बना के पढ़ लिए, ठीक। उसके बाद सबसे नया और सबसे पुराना भी देख लो। तो सबसे नया और सब देखो सबसे पुराना कौन सा हो जाएगा? तो यहीं पर हो जाएगा सीता नदी। कौन सा नदी? सीता नदी। सीता नदी कहां पर? धमतरी में, ठीक। कब कब हुआ था? तो 1974 में बना था, सबसे पुराना, चौहत्तर में सबसे पुराना, ठीक। उसके बाद सबसे नया कौन सा हो जाएगा? ये भोरमदेव हो जाएगा कवर्धा में, भोरमदेव कब हुआ? तो दो, दो हजार एक में बना है। तो चार ऐसे याद कर लेना, सबसे बड़े और सबसे सबसे छोटे और सबसे नया और सबसे पुराना। जैसे ये मैप पे आप देख लीजिए, सबसे बड़ा कौन सा होगा? तमोर पिंगला 1978, ठीक। डेट अलग से याद करेंगे, देखो रुको ना। उसके बाद देखो आपका बादल खोल क्या, आपका 105 सबसे छोटा। सबसे पुराना कौन सा होगा? सीता नदी हो जाएगा उन्नीस चौहत्तर फाइव फाइव नाइन। उसके बाद सबसे नया कौन सा हो जाएगा? भोरमदेव 2001 163। ये तो हो गया। उसके बाद आप कैसे याद करेंगे, ठीक है, बाकी को कैसे याद करोगे? तो देखो डेट पकड़ के याद करते हैं, ठीक है। और उसका डिटेल हम लोग और करेंगे, क्या इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, कौन कौन मिलता है, क्या क्या है, ठीक है। हम अभी आज का जो टॉपिक है उसको याद करने पे है, तो चलो डेट को याद करते हैं। डेट को कैसे याद करेंगे? तो देखो डेट को भी बहुत आसानी से आप याद कर सकते हो। देखो डेट को याद करवाते हैं। देखिए यहां पर है तमोर पिंगला, ऊपर में क्या है? तमोर पिंगला, और यहीं पर है आपका सेमर सोत, सेमर सोत, ठीक है, सेमर सोत, तमोर पिंगला और सेमर सोत। सेमर सोत कहाँ है? तो आपका बलरामपुर में, बलरामपुर में कहा, क्या नाम है? सेमर सोत। और ये तमोर पिंगला, ये दोनों का एक आप पकड़ लो, ठीक। इन दोनों का डेट है 1978, 1978, 1978 इन दोनों का डेट है, यानी ये दोनों जो कब बने हैं? 1978 में बने। तो एक मैप बनाइए, सूरजपुर में, सूरजपुर में कौन सा है? तमोर पिंगला है, और बादल आपका बलरामपुर में कौन सा है? सेमर सोत है। 1978 ऊपर का ऐसे पकड़ा जाएगा, ठीक है। ये दो आपके हो गए, ओके। उसके बाद वैसे तो ये तमोर पिंगला याद करोगे तो उस समय भी याद हो ही गया होगा। उसके बाद देखो मैप में देख लेते एक बार, देखो ये देख कैसे किए हो, तो एक मैप बनाना आप, ये सूरजपुर में कौन सा हो जाएगा? तमोर पिंगला 1978 में हो जाएगा, 608 वर्ग किलोमीटर। उसके बाद कौन सा? सेमर सोत है, सेमर सोत 1978 ये भी है, ऊपर ऊपर में है ना एकदम टॉप पर 78, ठीक, और ये आपका 430 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। इसको तो याद करने की जरूरत ही नहीं है ना, मैंने पहले बोल दिया है, तभी सीता अचानक से बोली वाला, ठीक है। तो आप छोड़ भी दोगे तो भी वो दिक्कत नहीं है, डेट याद करना है ना, ऊपर के दोनों 78। अब देखो, अब यहां पर देखो अगला डेट तीन, तीन का तीन करेंगे, ठीक। देखो एक मैप बनाइए आप भी, यहां पर है जसपुर, जसपुर, उसके नीचे है आपका गोमर्डा, गोमर्डा, और यहां पर है अचानक मार, अचानक मार। जसपुर में कौन सा है? तो जसपुर में बादल खोल, बादल खोल, तीन ठो एक साथ। गोमर्डा कहाँ है? तो आपका सारंगढ़ में, और अचानक मार कहां पर? तो मुंगेली में, ठीक है। ये तीन, तीन का मैप बना लीजिए आप, ऐसे पकड़ लो, ऐसे, ये ऐसे, ठीक है। ये हो गया कौन सा आपका बादल खोल, ये हो गया आपका कौन सा गोमर्डा, और ये हो जाएगा अचानक मार। ए बी जी कर लो, A B G, A B G, Achanakmar Mungeli. उसके बाद आपका गोमर्डा, आपका बादल खोल कहाँ आएगा? जसपुर, और गोमर्डा कहाँ आएगा? सारंगढ़ जिला में, ठीक है। इन तीनों का डेट एक साथ 1975 याद कर लीजिए, तीनों का डेट 1975 एक साथ, ठीक है। ट्रायंगल आप बना सकते हो आप चाहो तो, देखो ट्रायंगल बन रहा है, तो ये ट्रायंगल बन जाएगा अचानक मार का, उसके बाद इधर बादल खोल का, और इधर आपका गोमर्डा का, ठीक। देख लीजिए ये आपका तीन हो गया। कौन सा? अचानक मार 1975, 552 है, ठीक है। उसके बाद कौन सा है? तभी सीता अचानक से बोली, ये आपका याद रखिएगा क्षेत्रफल में भी ना, ठीक। उसके बाद देखिए बादल खोल, बादल खोल कौन सा? 1975, 105 सबसे छोटा पहले ही पढ़ लिया है। उसके बाद गोमर्डा 1975, 200 आपका 78 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। एरिया तो हमको पढ़ना ही नहीं है, आप छोड़ भी सकते हैं, आप बस डेट को फोकस कीजिए। ऊपर के दो 1978, ट्रायंगल जब बना है ट्रायंगल, तो ये कौन सा हो जाएगा? 1975, बहुत आसान है, 78, 75। उसके बाद, उसके बाद देखिए इधर आप ले लो उदयंती से लेकर, चलो मैप पे कर लेते हैं उसको। मैप जरूर बनाइएगा क्योंकि कुछ चीज़ें जो होती हैं मैप से भी याद होती हैं, मैप बनाते बनाते हमको बहुत सारी चीज़ें याद होती हैं, तो ये तरीके आप अपनाइए। ठीक, रुके थोड़ा सा, पहले थोड़ा चर्चा कर लें, इधर थोड़ा छूट गया। देखिए अचानक मार्ग में और थोड़ा मैं बता दूं, हालांकि डिटेल और बाद में करेंगे। देखिए ये प्रोजेक्ट टाइगर में 2006 में आया था और टाइगर रिजर्व 2009 में आया। थोड़ा इसको समझ लो, प्रोजेक्ट टाइगर कहने का मतलब क्या है, जो लिखा हुआ है उसको कम से कम समझ लें। देखिए टाइगर को बसाना है, लाना है, तो टाइगर उठाए और पटक दिए, ऐसे हो जाएगा क्या? नहीं ना, ऐसे तो नहीं होगा। तो कैसे होगा फिर? देखो टाइगर को लाने से पहले उसके अनुकूल वातावरण बनाया जाएगा, शाकाहारी जीव लाए जाएंगे, उसकी नस्ल विकसित किया जाए, एक दो पीढ़ी गुजरेगी, वहाँ पर जो हरियाली है हरियाली को विकसित करें ताकि शाकाहारी जीव खा सके, और हिरण और जैसे गरुआ उरुआ लोग होते हैं वो सबको लेकर आएंगे ताकि भोजन तो मिले ना शेर को कि आए और भूखे मर जाए, ठीक है, ऑलरेडी कम है। इसीलिए सबसे पहले क्या होता है, प्रोजेक्ट टाइगर आता है। तो प्रोजेक्ट टाइगर में कब आया? 2006। प्रोजेक्ट मतलब टाइगर के लिए प्रोजेक्ट बना रहा है, ऐसे समझ लो 2006, याद रखेगा। उसके बाद जब ये बन गया ना, घर बन गया, उसके लिए एटमोस्फियर ठीक ठाक कर दिए, तब लेकर आए कौन सा, टाइगर रिजर्व 2009 में लेकर आए, ठीक है। तो याद रखिएगा हमारा अचानक मार क्या है, एक आपका टाइगर रिजर्व भी है, प्रोजेक्ट टाइगर 2006 में, टाइगर रिजर्व 2009 में बना था, ठीक है। चार है आपका, एक नेशनल पार्क है और आपका ये सब है, तो अभी और बताएंगे देखो। उसके बाद देखिए 2005 में जो है बायोस्फीयर रिजर्व बना। अब ये 14 भारत में 18 बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। आप पहले वो समझ लो होता क्या है बायोस्फीयर रिजर्व। देखो नेशनल पार्क होते हैं, फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होते हैं, उसके बाद बायोस्फीयर रिजर्व आते हैं, ठीक। इसमें क्या होता है, तीन सेक्शंस होते हैं, ठीक। एक होता है आपका कोर जोन, फिर एक बफर जोन, एक ट्रांजिट जोन, ठीक है। कोर जोन होता है, बफर होता है, ट्रांजिट जोन होता है। ये जो क्षेत्र होता है ना, यहाँ पर ना ऐसा एक मोटा मोटी आप समझे, जीव जंतु और लोग, ठीक है, जो वहां पर रहते हैं, जो इंसान रहते हैं और जो जीव जंतु हैं, उसके साथ साथ वहां पर जो वनस्पतियां हैं, वहां पर, पर जो आपका मृदा है, वो सभी चीजों को प्रोटेक्ट किया जाता है, उसी को हम लोग बायोस्फीयर रिजर्व कह देंगे, ठीक है। ऐसा क्षेत्र जहां पर इंसानों के साथ साथ, ठीक है, इंसानों की जातियां या इंसान के साथ साथ जीवों का संरक्षण हो, वनस्पतियों का संरक्षण हो और साथ साथ मृदा का भी संरक्षण हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, बायोस्फीयर रिजर्व बोलेंगे। वहां पर मिट्टी का, मृदा का जो लोग रहते हैं उसका भी होता है। जैसे कोर जोन में मान लो जीव को रख दिए, ठीक है, जीव को कहाँ रख दिए, कोर जोन में। बफर जोन और ट्रांजिट जोन में कहाँ रख दिए, लोगों को रख दिए, ठीक है, रहते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं, जैसे अचानक मार की बात करें तो अचानक मार में बैगा जनजाति रहती है उसी जंगलों में, ठीक है। अचानक मार जो केवची के जंगल हैं जो पड़ते हैं खोडरी को, उसमें ना आपके क्या मिल जाएंगे, तो वो आपको बैगा जनजाति उसी जंगलों में आपको मिल जाएगी, ठीक। तो लोग भी रह रहे हैं वहाँ, वनस्पतियों को भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं, ठीक, और क्या कर रहे हैं, और साथ साथ आपका जीव जंतुओं को भी संरक्षण दे रहे हैं, ठीक है। ये नेशनल पार्क बायोस्फीयर रिजर्व थोड़ा सा आ, कम एरिया, कम मान्यता रहता है। आ, हमारा भारत का अगर देखोगे तो एशिया का पहला अगर देखोगे तो आपका कांगेर वैली नेशनल पार्क बना था, ठीक। और ऐसे देखोगे तो नीलगिरी था। भारत का ये कौन सा नंबर का है तो याद रखिएगा चौदहवें नंबर का है। टोटल कितने हैं तो अट्ठारह, ठीक है। टोटल कितने हैं आपके बायोस्फीयर रिजर्व अट्ठारह। इसका टोटल एरिया किसका है थ्री एट थ्री फाइव, अड़तीस पैंतीस है। छत्तीसगढ़ में छब्बीस दस है। देखिए अमरकंटक भी साथ में लगा हुआ है ना, यहाँ कहाँ गया, ये मुंगेली के पास, ये यहाँ पर के एरिया है। यहाँ पर जो है, सॉरी मुंगेली यहाँ पर है, सॉरी यहाँ पर जो है, यहाँ पर अमरकंटक और अचानक मार बायोस्फीयर रिजर्व आता है, ठीक। अमरकंटक में थोड़ा सा कम है, छत्तीसगढ़ में ज़्यादा है, ओके। तो थोड़ा याद रखिएगा, बस ये समझ लीजिए बायोस्फीयर रिजर्व होता क्या है, जहाँ पर इंसान, जीव, जंतु, मृदा, वनस्पति सब एक साथ रहकर अपना विकास करते हैं, उस, उसको प्रोटेक्ट किया जाता है, उसको बायोस्फीयर रिजर्व कहेंगे। ऐसा मोटा मोटी समझ लेना, ठीक है। दो हज़ार पाँच में बना था। उसके बाद देखो आगे बढ़ते हैं, हाँ चर्चा कर रहे थे अपन नेक्स्ट वाला, पहले उन्नीस सौ अठहत्तर वाला दो ठो हो गया, उन्नीस सौ पचहत्तर वाला तीन ठो हो गया, पांच ऐसे ही हो गए। उसके बाद देखिए यहां पर है आपका उदयंती, उदयंती कहां पर है, गरियाबंद, एक हो गया। उसके बाद यहीं पर आपका बीजापुर में आ जाइए, दो ठो मिल जाएगा, एक का पामेड़ और आपका भैरमगढ़, भैरमगढ़, ये सब के सब 1983 में आ जाएंगे, 1983 में, ठीक है। उदयंती ऐसे ले लीजिए, ऐसे बहुत आसानी से बन जाएगा। उदयंती के साथ साथ कौन सा हो जाएगा, पामेड़ और भैरमगढ़। तो नीचे तीन, बीच में तीन, ऊपर दो, अठहत्तर पचहत्तर तिरासी, अठहत्तर पचहत्तर तिरासी, ठीक। देखिए उदयंती उन्नीस सौ तिरासी दो सौ तीस वर्ग किलोमीटर, उसके साथ भैरमगढ़ उन्नीस सौ तिरासी वन थ्री नाइन और पामेड़ कौन सा हो जाएगा उन्नीस सौ तिरासी दो सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर बीजापुर में आपको पड़ेगा। बीजापुर में नेशनल पार्क भी है आपका, इंद्रावती नेशनल पार्क, फिर किसी दिन उसको भी याद करेंगे, अलग से चर्चा करेंगे उस पर, ठीक है। तो ये तीन याद रखेगा। ये देखिए एक इसमें भी आपका हो जा रहा है, ट्रायंगल बन जा रहा है, ठीक है, इसका ट्रायंगल ऐसे, ठीक। तो उन्नीस सौ तिरासी यहाँ पर कौन सा था, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन, यहाँ पर तीन, तीन दो पाँच दो सात, ऐसे हो गए, ठीक है। और पहले चार याद किया, एक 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 थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर एक और याद रखिएगा, उदयंती और इसके साथ साथ सीता नदी है धमतरी में, सीता नदी, सीता नदी जो है ये दोनों को मिलाकर आपका प्रोजेक्ट टाइगर दो हज़ार छह में, जैसे मैंने बताया टाइगर को लाने से पहले वहाँ पर क्या किया जाए, माहौल बनाया जाता है, और आपका टाइगर रिजर्व जो है दो हज़ार नौ में बनाया गया है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, ये आपका हो गया, ठीक है। तो ये हो गया, एक बस याद करना है बस हमारा बार नवापारा को। ये बार नवापारा एक्सेप्शन है। बार नवापारा जो है वो 1976 में बना था, ये महासमुंद बलौदा बाजार जो एरिया है वहां पर पड़ता है।
245 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, ठीक है। तो बारनवापारा एक याद करना है 1976, आपको डेट याद हो गया है, विश्वास कीजिए। यहाँ पर 78 दिख रहा होगा, यहाँ पर 75, नीचे में 83, ठीक। और उसके बाद कौन सा हो जाएगा बारनवापारा अलग से फेंकाया हुआ है, कौन सा 1976, ठीक। थोड़ा सा जानवर पे करते हैं और विस्तार से चर्चा, एक एक अभ्यारण्य की चर्चा जो है हम लोग बाद में करेंगे। थोड़ा सा जानवर वगैरह को देखो तो देखो एक और बात बताएं, देखिए थोड़ा यहां पर है यूपी और यहीं पर है हमारा प्यारा छत्तीसगढ़। तो यूपी में ना चूंकि फसलें होती हैं, जानवर हैं बहुत सारे, यहाँ पर यहाँ की राजकीय जो पशु है वो नील गाय है, याद रखिएगा नील गाय। यूपी की जो राज राज्य की पशु है, जैसे हमारे यहाँ वन भैंसा है, यूपी का जो राजकीय पशु है वो कौन सा है, नील गाय। वो सींग नहीं रहता, हिरण जैसा ही रहता है। वो लोग बहुत फसल को खाते हैं, तबाह करते हैं, ठीक है। तो यूपी का जो राजकीय पशु कौन सा है, नील गाय। तो यूपी और इधर आपका सीधी से एमपी से लगा हुआ है, तो ये पूरा जो बेल्ट है ना, ये पूरा नील गाय वाला है। तो याद रखिएगा यहाँ पर नेशनल पार्क भी मिलेगा तो नील गाय, नील गाय मतलब शाकाहारी है, शेर आएगा उसके लिए, तो शेर भी यहाँ मिल जाएगा आपको गुरु घासीदास नेशनल पार्क में। तो यहाँ पर जैसे मैंने बोला तमोर पिंगला बताया, वहां पर नील गाय मिलेगा आपको। सेमर सोत बताया, वहां पर आपको नील गाय मिलेगा। एक लिंक कर लेना आपको, नील गाय कहाँ का राजकीय पशु है, तो उत्तर प्रदेश का है, इसी वजह से यहाँ पर मिलेगा। उसके बाद देखिए ये पूरा बेल्ट, जैसे ये झारखंड वाला जो है आपका छोटा नागपुर का पठार, पूरा बेल्ट हाथियों का है, ठीक है। तो ये पूरा बीच वाला जो बेल्ट है वो हाथी हाथी मिलेगा, पूरा हाथी हाथी। यहां से घूमते घामते भी रहते हैं ना, हाथी और भालू दो लोग हैं। उसके बाद देखिए ये जो हमारा ये जो बेल्ट देख रहे हैं ना, ये मैकल रेंज वाला, यहाँ पर कान्हा किसली नेशनल पार्क वगैरह है, ये पूरा टाइगरों का कॉरिडोर है। तो शेर यहाँ पर मिलेंगे, हमारे यहाँ सबसे अचानक मार में टाइगर, तो ये टाइगर जो है टाइगर अचानक मार में मिल जाएगा आपको, आपका आपका ये भोरमदेव आपका अभ्यारण्य में मिल जाएगा, क्योंकि कान्हा किसली घूमते घूमते आ जाते हैं, उनको थोड़े पता है कि छत्तीसगढ़ है, ठीक। तो याद रखिएगा ये वाला टाइगर वाला एरिया। और एक याद रखिएगा ये सोन कुकर मिलता है, ठीक है, गोमर्डा में, सॉरी सॉरी <laughs> गोमर्डा, तो गोमर्डा में कौन सा हो जाएगा आपका, सोन कुकुर मिलेगा, ठीक है। सोन कुकुर मतलब जंगली कुत्ता है, वो गोल्डन कलर का नहीं रहता है स्ट्रीट में, वही वाला। उसके बाद देखिए इधर जो है आपका शाकाहारी जानवर है, ये उदयंती सीता नदी में आपको चीता मिल जाएगा, ठीक है, आपका लेपर्ड। और इधर भी आपके शाकाहारी जानवर ही भैंसा वगैरह और हिरण वगैरह मिलते हैं, ठीक है। इधर तितली वगैरह है। तो ये आपके थोड़े जानवर हो गए, थोड़ा याद रखिएगा इसको। आज के लिए इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे, एक एक अभ्यारण्य को लेंगे और देखेंगे इसमें क्या क्या और कैसे कैसे है। उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आई होंगी। कभी कभी जो सीक्वेंस में जब हमको पढ़ना होता है, डेटा वगैरह होते हैं, तो छोटे मोटे ट्रिक और मैप से हम याद कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए link पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.